नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका NEXT9NEWS में। देखा जाए तो खबर कयासों के आधार पर है। सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई लगातार जारी थी और अभी भी फैसला नहीं आ पाया, लेकिन पूरी तरीके से उम्मीद जताई जा रही है कि uddhav thackeray के, आ, के गुट के लिए ये फैसला जो होगा वो शानदार होगा। अब साफ तौर पे देखा जाए राज ठाकरे की तरफ तो राज ठाकरे कहीं ना कहीं शिंदे गुट की तरफ जाने की सोच विचार करते हुए नजर आ रहे थे, जिस तरीके से सूत्रों के हवाले से खबरें आ रही थी। लेकिन यहाँ पर राज ठाकरे ही बीजेपी को नसीहत देने लगे तो कहीं ना कहीं वो कयास यहाँ पर रुकने लगे। अब देखा जाए कि uddhav thackeray को अगर shivsena और चुनाव चिन्ह वापस मिल जाते हैं तो राज ठाकरे कौन सा बड़ा कदम उठाएंगे, ये सवाल बना हुआ है। क्योंकि यहाँ पर जिस तरीके से देखा जाए तो राज ठाकरे यहाँ पर लगातार लाउडस्पीकर मामले को लेकर सुर्खियों में आए थे। अब यहाँ पर उन्हें लगातार ही कहा जाता है कि बाला साहेब ठाकरे जी की छवि उनमें दिखाई देते हैं। अगर बात महाराष्ट्र में हिंदुत्व की की जाए तो राज ठाकरे से बेहतर कोई नेता नहीं करता और कहीं ना कहीं जो वो कहते हैं वो करके भी दिखाते हैं। बड़े मन से वो यहाँ पर हर किसी को धमकी देते हैं और वो चीज़ पॉसिबल भी होती नजर आती है। लेकिन अभी खबर और कयास तो ये लगाए जा रहे हैं कि अगर उद्धव के पक्ष में फैसला आता है तो राज ठाकरे को भी उद्धव के साथ फिर मिल जाना चाहिए, क्योंकि पहले भी खबर सामने आई थी जब ये सामने आया कि राज ठाकरे कहीं ना कहीं यहाँ पर संदेश भेजते नजर आए uddhav thackeray को कि समय रहते संभल जाते तो शायद इतना कुछ देखने को नहीं मिलता। शायद अगर 2019 में वो, अ, शरद पवार और कांग्रेस के साथ नहीं आते तो शायद इतनी बड़ी बगावत देखने को नहीं मिलती। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने भी अपनी दलीलें रखी, अपनी बातें रखी और कहीं ना कहीं वो सही थी। उन्होंने साफ तौर पे कहा कि क्या 34 विधायकों को एक साथ नाराजगी की बीमारी हुई, क्या 34 विधायक एक साथ यहाँ पर बगावत करने के लिए राजी हुए या फिर वो काफी लंबे समय से ही, अ, यहाँ पर मीटिंग्स चल रही थी। ये भी कहा गया है कि यहाँ पर 3 साल की शादी को, अ, किस तरीके से बर्बाद किया गया, सोचा गया था यहाँ पर कि पहले भी कोई दिक्कत थी तो उसको क्यों नहीं सुलझाया गया। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं यही माना जा रहा है कि शायद uddhav thackeray के पक्ष में राज ठाकरे यहाँ पर कोई खास संदेश भेज सकते हैं या फिर कोई तोहफा उनके घर भेज सकते हैं। इस पर अपनी राय जरूर दीजिएगा और बाकी सी खबरों के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।